हेलो दोस्तों, stock analysis में आप सभी को बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं osiajee texfab limited share के बारे में। जैसे कि दोस्तों पहले आपको बताया था, स्टॉक के अंदर एक ब्रेकआउट पैटर्न हो रहा है, इसमें आगे चलकर फाइव परसेंट का अपर सर्किट देखने को मिल सकता है। तो आज के दिन पे दोस्तों स्टॉक ने फाइव परसेंट का अपर सर्किट लगा चुका है, बहुत ही शानदार तेजी के साथ। स्टॉक आज ओपन हुआ था दोस्तों fifty six point three five पे और हाई लगाया है fifty six point four five पर। हाई ही दोस्तों लो था, तो इसी के बीच में दोस्तों कंसोलिडेटेड है। स्टॉक यहाँ पर अपर सर्किट के साथ खुला है। यहाँ पर पिछले एक महीने के अंदर आप देखिएगा इसमें थर्टीन परसेंट का तेज़ी देखने को मिल चुका है, जो कि काफ़ी शानदार तेज़ी है। यहाँ से स्टॉक ब्रेकआउट ले चुका है, जो कि इसी के आजू बाजू आपको बताया था दोस्तों 51 की रेंज पे आपको बताया था। यहाँ से स्टॉक जब ब्रेकआउट करेगा फिर उसके बाद इसमें 60 और 65 ऐसे रेंज आपको देखने को मिल सकता है। तो 65 के रेंज के ऊपर दोस्तों यहाँ पे एक रेजिस्टेंस लेवल है, उसको तोड़ने के बाद स्टॉक के अंदर एक अच्छा खासा मोमेंटम हो सकता है। पिछले छः महीने के अंदर आप देखिएगा यहाँ पे स्टॉक टेन परसेंट की पॉजिटिव रिटर्न के साथ है। यहाँ पे भी स्टॉक के अंदर जो स्पाइक हुआ था तो फिलहाल यहाँ पर स्टॉक ने रेजिस्टेंस फेस करके नीचे गिरा था। फिर अभी फिलहाल दोस्तों जो स्पाइक हो रहा है तो थोड़ा सा मोमेंटम इसमें हो सकता है, लेकिन आपको बताया था दोस्तों फंडामेंटल स्टॉक उतना शानदार नहीं है जितना कि आप सोच रहे हो। टेक्निकली दोस्तों यहाँ पर ब्रेकआउट हो रहा है, इसी के वजह से स्टॉक के अंदर आप फोकस रख सकते हैं। पिछले एक साल के अंदर देखिएगा यहाँ पर स्टॉक थर्टी सेवन परसेंट का रिटर्न दे रहा है, तो यहाँ पर भी स्टॉक ब्रेकआउट ले चुका है दोस्तों। स्टॉक जब ब्रेकआउट लेता है फिर उसके बाद इसमें मोमेंटम रहता है। और रेजिस्टेंस लेवल की अगर बात की जाए 65 रेंज का जो प्राइस रहेगा, यहाँ पर एक रेजिस्टेंस लेवल है और उससे स्टॉक जब ब्रेकआउट करेगा फिर उसके बाद एक नया रैली देखने को मिल सकता है। 100 का टारगेट इसमें देखने को मिल सकता है, जो कि आगे चलकर दोस्तों पता चलेगा स्टॉक 100 का लेवल दिखाता है कि नहीं, जो कि इसी रेंज से ब्रेकआउट लेने के बाद ही पता चलेगा। तो स्टॉक का मोमेंटम आप देख लीजिए दोस्तों, पिछले पाँच साल के अंदर बहुत सारे उतार चढ़ाव देखने को मिले हैं। उसके बाद भी स्टॉक का प्राइस एक रेंज में और अप मूव आता हुआ देखने को मिलेगा। यहाँ पर देख लीजिए दोस्तों, और ऑल टाइम पर देखिएगा स्टॉक यहाँ पर काफ़ी शानदार रिटर्न दे रहा है, मल्टीबैगर रिटर्न 309 परसेंट का दोस्तों। Not bad, बहुत ही शानदार रिटर्न होता है। और स्टॉक जब लिस्टिंग हुआ था तभी के टाइम पे स्टॉक का प्राइस फिफ्टीन सिक्सटीन रुपये में ट्रेड कर रहा था और उसके बाद बहुत ही सारे अप मूव देखने को मिला है। और अभी के लिए दोस्तों स्टॉक इसी रेंज के अंदर, अब देखिएगा इसी रेंज के अंदर अटका हुआ है। जब 65 की रेंज को तोड़ेगा फिर उसके बाद इसमें नई रैली देखने को मिलेगा। तो फंडामेंटल भी दोस्तों दिखा देते हैं, जो कि बहुत ही छोटा सा पेनी स्टॉक है दोस्तों। थर्टी करोड़ का मार्केट वैल्यूएशन है और ऐसे पेनी स्टॉक भी काफ़ी ज़्यादा रिक्से होते हैं और रिक्से के साथ साथ काफ़ी ज़्यादा रिवॉर्ड भी देते हैं। थर्टी सिक्स का प्राइस रेंज यहाँ पर सिक्सटी एट तक आपको देखने को मिलेगा फिफ्टी टू के अंदर। और स्टॉक का फी अभी फोर्टी टू पे है और इंडस्ट्री का फी दोस्तों देख लीजिए ट्वेंटी सेवन, थोड़ा सा यहाँ पर आपको ओवर वैल्यूड में देखने को मिलेगा, लेकिन टेक्निकली दोस्तों स्टॉक के अंदर ब्रेकआउट हो रहा है, जिसके वजह से इसमें शॉर्ट टर्म में एक तेज़ी बनेगा। और ऐसे में आपको बता दूं ऑपरेटर भी काफ़ी ज़्यादा हैवीली एक्टिवेटेड है स्टॉक के अंदर।
तो बहुत ही छोटा सा पेनी स्टॉक है और ऐसे स्टॉक को इजीली मैनिपुलेशन भी होता रहता है। तो इसी का वजह से ऑपरेटर भी स्टॉक को भगाते हैं बीच बीच में दोस्तों। और बात कर यहाँ पर भी आपको एक टारगेट दिया था जो कि स्टॉक यहाँ से 200 डे मूविंग एवरेज से बहुत ही शानदार सपोर्ट ले रहा है। आप देखिएगा जितनी बार भी 200 डे मूविंग एवरेज के आसपास आया है उसके बाद यहाँ पर एक बहुत ही शानदार तेज़ी देखने को मिला है। यहाँ से देखिएगा दोस्तों, यहाँ पर एक बहुत ही शानदार तेज़ी देखने को मिला था और यहाँ पर भी तेज़ी देखने को मिला था। और यहाँ से दोस्तों देख लीजिए स्टॉक ब्रेकआउट ले चुका है और उसके बाद आपको टारगेट दे चुके हैं सिक्सटी, सिक्सटी फाइव, उसके बाद सेवेंटी, ये सब टारगेट देखने को मिल सकते हैं। तो फंडामेंटली दोस्तों स्टॉक इतना शानदार नहीं है जितना आप सोच रहे हो। फाइनेंशियली कंपनी यहाँ पर कुछ लाखों में सेल्स कर रहा है। हालांकि दोस्तों यहाँ पर छोटा मोटा सेल्स है, लेकिन नेट प्रॉफिट पर आपको शानदार चीज़ें देखने को मिलेंगे, जो कि नेट प्रॉफिट पर कंपनी अच्छी खासी प्रॉफिट कर रहा है। और ईयर ऑन ईयर बेसिस में भी आप देख लीजिए बहुत ही छोटा सा स्टॉक है और यहाँ पर कुछ करोड़ों का सेल्स देखने को मिलेगा। और नेट प्रॉफिट पर बात की जाए, नेट प्रॉफिट पर दोस्तों कंपनी लॉस नहीं किया है, अच्छी बात है। और एक नेगेटिविटी है दोस्तों जो कि शेयर होल्डिंग पैटर्न के ऊपर, जैसे कि आप देखिएगा शेयर होल्डिंग पैटर्न पे प्रमोटर के पास जो भी होल्डिंग है बहुत ही छोटा सा माइनर सा होल्डिंग है। और ऐसे पेनी स्टॉक दोस्तों जो कि इसमें सिर्फ पब्लिक ही पब्लिक ही बैठे हैं, 97% का होल्डिंग है। तो इसलिए मैं आपको कह रहा हूँ दोस्तों यहाँ पर ऑपरेटर हेवीली एक्टिवेटेड है और ऐसे पेनी स्टॉक आपको एक अच्छा खासा रिटर्न भी दे सकते हैं और अच्छा खासा घाटा भी दे, दे सकते हैं। तो इसी के वजह से दोस्तों अगर आप इन्वेस्टमेंट करना चाहते हो तो शॉर्ट टर्म के लिए आप टारगेट लीजिए और स्टॉप लॉस भी ज़रूर मेंटेन करिएगा, जो कि आगे चलकर आसानी से आपको फाइव से लेकर टेन परसेंट का रिटर्न देखने को मिल सकता है शॉर्ट टर्म में। और उसके बाद दोस्तों ज़्यादा लालच मत करिएगा, नहीं तो आपको घाटा हो सकता है। तो आज के वीडियो में दोस्तों इतना ही, तो मिलते हैं और एक नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।